नमस्ते बच्चों DAV MOIL public school e learning class में आपका स्वागत है। मैं आपकी हिंदी विषय अध्यापिका अंजलि राघुरते। प्यारे बच्चों, आज हम कक्षा दूसरी में व्याकरण के अंतर्गत है और है इस व्याकरण भाग का अध्ययन करने जा रहे हैं। वैसे देखा जाए तो व्याकरण का यह भाग हम पिछली ई कक्षा में पढ़ चुके हैं। फिर भी एक बार प्राप्त ज्ञान को और मज़बूत करने के लिए हम व्याकरण में है और है को समझ लेंगे। आइए बढ़ते हैं आगे। है और है, इन्हें अच्छे से देखिए। एक तो है है और दूसरा है। मात्र फ़र्क किसका है? एक बिंदु का। आइए इसे अच्छे से समझ लेते हैं। है, यह एक वचन वाला शब्द है। इसे शब्द ही कहेंगे ना हम। यह एक वचन इससे समझ में आता है। आगे है हैं, बिंदु। यह बहुवचन वाला शब्द है। इसका मतलब ये है कि जहाँ पर एक वचन वाक्य होगा, वहाँ पर है लगेगा और जहाँ पर बहुवचन वाला वाक्य होगा, वहाँ पर है लगेगा। देखिए, है के कुछ उदाहरण मैं आपको बताती हूँ। जैसे यह फूल का चित्र है, पहले दाईं ओर के चित्र को देखिए। यह एक फूल है और चूँकि यह एक है, इसलिए यह फूल है। अब ये लड़का एक है, इसलिए यह लड़का है। लड़की भी एक ही है, इसलिए यह लड़की है। ये सब एक एक है, यानी एक वचन वाले हैं, इसलिए वाक्य भी बनेगा एक वचन वाला। है जो है वह कौन सा है? ये एक वचन वाला शब्द है, इसीलिए वाक्य बना यह फूल है, यह लड़का है, यह लड़की है। आगे देखते हैं। हैं के कुछ उदाहरण। हैं, बिंदु लगा हुआ है है के ऊपर, तो इसका उच्चारण होगा हैं। अब घड़ियां देखो, बहुत सारी है, इसलिए ये घड़ियां हैं। मछलियां भी बहुत सारी है, इसलिए ये मछलियां हैं। फल भी बहुत सारे हैं, इसलिए ये फल हैं। एक बात तो समझ में आ गई, जहां पर एक वचन होगा वहां पर है और जहां पर अनेक वचन होगा वहां पर हैं।
है और है के कुछ उदाहरण। अब देखिए, बिल्ली बिल्ली एक है, इसलिए यह बिल्ली है। नीचे बिल्लियाँ बहुत सारी है, इसलिए यह बिल्लियाँ हैं। किताब, यह किताब है। और ये तो बहुत सारी किताबें हैं, इसलिए यह किताबें हैं। समझ में आया? यहाँ बहुत अच्छे से समझ में आ गया। जहाँ पर एक ही है, वहाँ है, और जहाँ बहुत सारे हैं, अनेक है, वहाँ पर हैं। आगे। अब आपको यहाँ पर थोड़ी परेशानी हो सकती है। क्यों? क्योंकि देखिए, है के कुछ अन्य उदाहरण। जैसे ये कौन है? दादाजी। कुछ भी हो सकते हैं। नाना जी, अध्यापक। हमने यहाँ पर दादाजी लिख दिया है। अब यह मेरे दादाजी हैं। अब आप कहेंगे कि दादाजी तो एक ही है, फिर यहाँ पर है क्यों आया? यहाँ तो है आना चाहिए था। उसी प्रकार दादी जी कहानी सुना रही है। यहाँ पर दादी जी भी एक है, इसलिए यहाँ पर भी है क्यों आया? है आना चाहिए था। बच्चों, व्याकरणिक नियम के अनुसार जो भी हमसे बड़े हैं, चाहे वो माताजी है, पिताजी, बड़े भाई, बड़ी बहन, दादाजी, नाना जी, दादी जी, जो भी हो या मामा जी हो, अगर कोई हमसे बड़े हैं तो उसके लिए हिंदी के व्याकरण के अंतर्गत है का नहीं बल्कि हैं का प्रयोग किया जाता है। इसीलिए बावजूद इसके कि दादाजी एक है, हमने यहाँ पर हैं का इस्तेमाल किया। दादी जी भी एक है, फिर भी हमने यहाँ पर हैं का इस्तेमाल किया। समझ में आया ना? मुझे विश्वास है आपको यह है और है का भाग और भी अच्छे से समझ गया होगा। आइए देखते हैं अब आगे। हमेशा की तरह आज का गृह कार्य। जल्दी से कॉपी पेन लीजिए और गृह कार्य को अपनी कॉपी में लिखना शुरू कर दीजिए। प्यारे बच्चों, यह आपकी टेस्ट का भाग है, इसीलिए इसे छोड़ना नहीं। कॉपी में जल्दी से लिख लो। प्रश्न कौन सा है? दिए गए वाक्यों में है और हैं लिखिए। क, लड़की स्कूल जा रही। ख, लड़के खेल रहे। ग, माताजी खाना पका रही। घ, मामा दिल्ली से आए। अंग, यह कमल का फूल। और च, पतंगे उड़ रही। इनके सामने है या फिर है लगाइए और जल्दी से अपना गृह कार्य पूरा कीजिए। मुझे विश्वास है हमेशा की तरह आज का गृह कार्य भी आप तुरंत कर लेंगे। इसी आशा के साथ फिर मिलेंगे अगली ई कक्षा में। तब तक के लिए धन्यवाद।